अब बोलने चावल काटू है दोस्तों ये वीडियो में दिख रहा ये दुकान एक जन्वित रन पार नाली का दुकान है जहां ये यूवक जो आप तस्वीरी में जिस आदमी को देख रहे हैं ये एक डीलर है इसको चोर डीलर कह सकते हैं सरकार यहां गरीबों को पेट भरने के लिए अनाज देता है फिरी में एक रूपे केजी चावल देता है लेकिन इस जैसे चोर जो आप चोर देख रहे हो स्क्रीन में चोर के वद चोर के कारण ऐसे लोग को भूखेलना पड़ता है अब आप इसम के जगा तइस किलो देता है 25 के जगा 24 किलो का चुटका उसके हाथ में दिखता है तो वह विरोध करता है अब आप ही बताई है अगर आपका राशन अगर एक के जी फिरी में मार ले रहा है तो आपको सरकार क्यों दे रहा है इसे चोर डीलरों से आप कैसे फिर अपना 20 kg अब आप सोचिए अगर आपके हाथ में मोबाइल है अगर आपके हाथ में फोन है तो आप उसे एक वीडियो बनाईए इस वीडियो में आप साप साप देख सकते हैं उस चोल डीलर को वीडियो से डर तो है लेकिन बोलता है कि वीडियो से में कोई मतलब नहीं वीडियो से म आप वीडियो ओन कर लिजे और आप वीडियो बनाईए और उस वीडियो से उसे बोलिए मत कें बना रहे हैं लेकिन उसके अंदर में डर आएगा और फिर आपको चावल पूरा देगा क्योंकि इसे अधिकार नहीं है कि आपका चावल दो के जी काटे आप वीडियो में साफ देख सकते हैं यह से पहले बत्तिमीजी से बात करता है मुह लडाते भी नजर आता है फिर इसके अंदर एक डर भी है क्या वीडियो क्यों बना रहे हो वीडियो आप क्यों ले रहे हो तो आप सभी से निवेदन है और अनुरोध है कि एगर आप जब अपना चावल लेने जात जैसे ही चोर डिलरों को मन करता है वैसे गरीबों का चावल खाते हैं और उन्हें किया जा रहा है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो शेर जरूर करिएगा और आप सभी के लिए वीडियो है कि एगर आप अगर चावल उठाने जन्म वितरन पानाली के दुकान जात दिमाग नहीं हम लोग पास दिमाग नहीं हम आपको बैसी मांगे हैं हम हुच जन्या पोर रहा है आपको बैसी मांगे हैं देवे जन्या और आपको आपको बैसी मांगे हम देवितर नाथमा उततों पाय çek iida भी के दमी हमरे ख़ी के के दम हमेरे का लगाम ही वो गुंदग दो हो इसो को समय आजेए क्यों से अंशते सब्सक्पाइब कर दो मार्तों कि रपूचलेंगा कि रपूचलेंगा